स्वागत है आपका, welcome to our important video of salinity and ions. बहुत ही इंटरेस्टिंग और नया टॉपिक है, इसमें काफ़ी डेटा मिलेगा आपको जो कि एम सी क्यूज़ के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें salinity पर, कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो समझ लेते हैं, that is covalent and ionic bond. तो देखिए, कोवेलेंट बॉन्ड जो है वो शेयरिंग या साझेदारी पर निर्भर करता है। इसमें दो लोग होते हैं, जो दो लोग आपस में ये बात करते हैं कि मैं आपको अपना एक इलेक्ट्रॉन दे रहा हूँ और आप भी मुझे अपना एक इलेक्ट्रॉन दीजिए, जिसे हम शेयरिंग के बेसिस पर यूज़ करेंगे। कहने का मतलब है, अगर एग्जांपल के तौर पर आप समझें तो अगर आपके पास येलो कलर की शर्ट है और आपके भाई के पास ग्रीन कलर की शर्ट है, आप कभी-कभी ग्रीन भी पहन लेते हैं क्योंकि वो आपके भाई की है, और कभी-कभी आपका भाई भी येलो पहन लेता है क्योंकि वो आपकी है। इसीलिए आपके पास दो शर्ट हो, हम कह सकते हैं आपके पास येलो शर्ट भी है, ग्रीन भी है, और आपके भाई के पास भी दो शर्ट्स हैं, येलो एंड ग्रीन। तो ये शेयरिंग है, लेकिन बाहर के देखने वाले आदमी को क्या लगेगा कि आपके पास और आपके भाई के पास दो शर्ट्स हैं। ऐसा ही कुछ कोवेलेंट बॉन्ड्स में होता है। ये एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस या साझेदारी पर निर्भर करने वाला बॉन्ड है। जबकि जो हमारे सॉल्ट्स होते हैं वो आयनिक बॉन्ड होते हैं। आयनिक बॉन्ड का मतलब है कि इसमें साझेदारी नहीं होती। इसमें एन ए सी एल से कहता है कि मैं आपको अपना एक इलेक्ट्रॉन दे रहा हूँ, आप ले लीजिए। यानी आप अपने भाई को अपनी येलो कलर की शर्ट दे देते हैं कि लो रख लो, या आपका भाई आपको ग्रीन कलर की शर्ट दे देता है कि आप रख लो। There is no mutual sharing और अंडरस्टैंडिंग। ये छोटा सा कॉन्सेप्ट मैंने आपको थोड़ा सी शॉर्ट ट्रिक से बताया है। इसके बाद हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टेबल देखते हैं। आज हम डेटा पे ज़्यादा रिलाई करेंगे। तो अगर आप देखें तो salinity सबसे ज़्यादा जिस सी में है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, डेड सी, ये इजराइल में है। ये इतनी ज़्यादा सलाइन है कि इसमें कोई भी डूबता नहीं है, क्योंकि जो पानी है उसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। एंड हम सब ने पढ़ा है when the density of the liquid increases so much that the object has a lesser density, यानी जिस ऑब्जेक्ट को उस पर डाल रहे हैं उसकी डेंसिटी कम है तो वो तैरता रहता है, इसीलिए यहाँ पर कोई भी डूबता नहीं है। दूसरे नंबर पे आता है हमारा मेडिटेरेनियन सी। मेडिटेरेनियन सी अगर आपने अफ्रीकन कॉन्टिनेंट देखा हो और उसके ऊपर यूरोप देखा हो तो उनके जस्ट बीच में जो एक सी है उसे कहते हैं मेडिटेरेनियन। रेड सी की बात करें तो ये हमारा इधर से अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, ये हमारा नीचे गल्फ ऑफ एडन पड़ जाता है। इस बीच के ये जो नालीनुमा रास्ता है, नैरो पाथ है, इसे हम कहते हैं हमारा रेड सी। और बाल्टिक सी इस समय बहुत ज़्यादा चल रहा है क्योंकि जो रशिया है और जो लिथुआनिया, एस्टोनिया जैसे देश हैं। इनके जस्ट ऊपर है बाल्टिक सी, जहाँ पे इस समय बिल्कुल गर्मा गर्मी चल रही है वॉर के दौरान। इसमें है 0.5%। तो ये आप खाली इन पांच को याद कर लेंगे तो आपके काम भर का हो जाएगा, आपको सबका याद नहीं करना है। सबसे कम SALINITY है 0.5% बाल्टिक सी की। हमारे टेलीग्राम चैनल्स फ्री हैं जिन्हें आप ज्वाइन करिए और वहाँ पे क्विजेज़ और जॉब अपडेट्स को आप देख सकते हैं। सेकेंड टेबल पे आते हैं जिसमें हम नेम ऑफ आयन दे रहे हैं, उनका कंसंट्रेशन कितना है सॉल्ट में और परसेंटेज में कितना है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। सबसे ज़्यादा है क्लोराइड आयन का। देखिए क्लोराइड जब मैं बोल रहा हूँ तो क्लोराइड कहते हैं सी एल माइनस को, जबकि अगर मैं सिर्फ क्लोरीन कहता तो क्लोरीन एक एलिमेंट है जो कि सी एल होता है। ध्यान रखिएगा जब आई डी ई लग जाता है तो आई डी ई जो ये लगता है नाम के लास्ट में, ये तभी लगता है जब उस पर एक नेगेटिव वैलेंसी होती है। और अगर कहीं भी आपको एट दिख जाए या ई एम दिख जाए, आई यू एम, सोडियम, पोटेशियम, तो ये ई एम होता है पॉजिटिव वैलेंसी का सूचक। तो जल्दी से देखते हैं क्लोराइड जो है कंसंट्रेशन, यानी अगर वन के जी सॉल्ट लेंगे तो कितना ग्राम निकलेगा क्लोराइड, 19.345, परसेंटेज हाईएस्ट है 55%। सेकंड पे है सोडियम 10.75% ग्राम मिलेगा एक के जी सॉल्ट में, परसेंटेज है 30.59। सल्फेट है उसके बाद 2.70 ग्राम पर के जी और परसेंटेज है 7.68। उसके बाद भी कई लोग थे लेकिन हम ले आए हैं फ्लोराइड, क्योंकि डायरेक्टली फ्लोराइड को पूछ लेते हैं और इसका परसेंटेज और ग्राम पर केजी दोनों ही बहुत कम है, तो आपको याद करना पड़ेगा। थोड़ा सा सिनोनिम है 0.01 और 0.03। उसके बाद बात करते हैं कंसंट्रेशन किस आयन का सी वाटर में ज़्यादा है और किसका रिवर वाटर में, दोनों सेपरेट है। सी वाटर में है क्लोराइड, फिर sodium, sulphate, magnesium, calcium and potassium. देखिए कम से कम 5-6 तो हमें याद करने पड़ेंगे क्योंकि नेट का पेपर थोड़ा सा क्रिटिकल आ रहा है। अगर आप रिवर वाटर में बात करेंगे तो हाइड्रोजन कार्बोनेट है एच सी ओ थ्री, फिर कैल्शियम है, सल्फेट है, क्लोराइड है और सोडियम है। इन दोनों का आपस में कोई भी मेल ज़्यादा आपको नहीं दिख रहा होगा, तो कहने का मतलब है कि आपको ये याद ही करने पड़ेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करते हैं तो एक फैक्ट आता है कई बार जो हमारे एसर्शन एंड रीजनिंग वाले क्वेश्चंस में आते हैं, salinity at tropics is high. क्यों ट्रॉपिकल जोन में SALINITY ज़्यादा होती है? पहले तो ट्रॉपिकल जोन समझ लीजिए। तो देखिए ये जो एरिया है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर 23 डिग्री नॉर्थ और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन 23 डिग्री साउथ, इसके बीच का जो एरिया है इसे हम ट्रॉपिकल जोन कहते हैं। इंडिया हमारा ट्रॉपिकल जोन में आता है। ये वाली लाइन और ये वाली लाइन आप यहाँ पे देख सकते हैं, येलो कलर से ट्रॉपिकल जोन को दिखाया गया है।
तो यहाँ पर salinity ज़्यादा क्यों होती है? डेड सी भी यहीं पर कहीं पर आती है और डेड सी का यहाँ पर आना भी इसी बात को दर्शाता है, क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा होता है, इवेपोरेशन ज़्यादा होता है, इस वजह से salinity यहाँ की ज़्यादा होती है। ध्यान रखिएगा इस बात को। इवेपोरेशन करने से क्या होता है, पानी जो है वो पानी उड़ जाता है और नीचे क्या रह जाता है, सॉल्ट। तो जब कम पानी इवेपोरेट करेगा तो ज़्यादा पानी रहेगा और ज़्यादा पानी में सॉल्ट मिला रहेगा, लेकिन जैसे ही पानी उड़ जाता है, कम हो जाता है, सॉल्ट अपने आप ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि सॉल्ट और पानी दोनों ही मिक्स होते हैं सी वाटर में। कुछ शॉर्ट फैक्ट्स देख लेते हैं। तो देखिए, ब्रैकिश वाटर जो आपने बहुत सुना होगा, ये तब कहलाता है जब salinity 24.7% के अपने अपर लिमिट तक पहुंच जाती है। आइसोहेलिन्स क्या है? ये salinity को दिखाने के लिए मैपिंग है या मैप्स हैं। तो ये ऐसे लाइन होते हैं जो दिखाते हैं कि इक्वल डिग्री ऑफ salinity है। यानी अगर वर्ल्ड के मैप में ऐसी ऐसी लाइन बनी है, यानी या इस ये जितनी भी प्लेसेस आ रही हैं इसमें, ये सारी प्लेसेस की salinity सेम है। एवरेज salinity ओशियन की है 3.5% या 35 parts of salt in 1000 parts of water. इन दोनों का मतलब अच्छे से समझ लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। लास्ट में हम बात करते हैं इस टॉपिक की कि लो salinity इंडिया में एक जगह पर है और एक जगह पर हाई है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। Low salinity Bay of Bengal में हमें मिलती है। बे ऑफ बंगाल यानी कि इस दूसरे वाले मैप में आप यहाँ पे देख सकते हैं बे ऑफ बंगाल का एरिया है। यहाँ पे salinity कम होती है, जबकि इसके दूसरी तरफ अरेबियन सी में salinity ज़्यादा होती है। इस मैप पे भी आप देख सकते हैं अरेबियन सी बना हुआ है। इसका रीज़न है कि salinity को इम्पैक्ट करने का एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, जिसे हम कहते हैं इन्फ्लक्स ऑफ प्योर वाटर या नॉर्मल वाटर। क्या होता है, मान लीजिए salinity किसी जगह की सैलाइन वाटर आया और salinity बढ़ गई, लेकिन अगर उसी जगह पर नॉर्मल वाटर भी आ जाएगा तो वो जब इसमें मिल जाएगा तो इसकी salinity कम हो जाएगी। यही कुछ होता है बे ऑफ बंगाल में, क्योंकि बे ऑफ बंगाल में आप जानते हैं बे ऑफ बंगाल क्या है। Bay of Bengal Ganga river का जो हमारा वो इसका ड्रेनेज एरिया है और ब्रह्मपुत्र का भी ड्रेनेज एरिया है। यह सारी रिवर्स का हम कह सकते हैं मेजॉरिटली जो नॉर्थ इंडिया से चालू होती हैं, तो इन सब के ड्रेनेज की वजह से वो वहाँ पर सैलाइन वाटर से मिलती हैं और salinity को कम कर देती हैं। जबकि अरेबियन सी में ऐसा कुछ नहीं होता, इसलिए अरेबियन सी में हाई एवेपोरेशन भी होता है और salinity भी हाई बनी रहती है। तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे लगते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए और दूसरों को भी प्रेरित करिए ज्वाइन करने के लिए। Thank you and have a.